नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों बात करने वाले हैं infibeam Avenue limited stock के बारे में। सो गाइस, इस स्टॉक पे अगर चर्चा की जाए तो कहीं ना कहीं इस स्टॉक पे लगातार जो अपर सर्किट नजर आ रहा है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग जो अपर सर्किट है वो देखने को मिल रहा है। लगातार पिछले पाँच सेशन में इस कंपनी का रिटर्न अगर देखा जाए तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग रिटर्न निकल के आया है। आखिर क्या बड़ी वजह रह रही है दोस्तों इस स्टॉक में अपर सर्किट की, और दोस्तों कल क्यों लग सकता है लोअर सर्किट, इस प्रकार का जो डेटा है वो क्यों निकल के आ रहा है, ये चीज़ भी विद इन प्रूफ आप लोग के साथ डेटा शेयर करने वाला हूँ। प्राइस पर चर्चा की जाए तो इकतीस रुपये तिरासी पैसे पर आज का जो सेशन है वो क्लोज नजर आया है। काफ़ी शानदार क्लोजिंग रही है, लगभग पौने नौ प्रतिशत की अपर सर्किट के साथ ही स्टॉक क्लोज हुआ है। अब लास्ट पिछले पांच मार्केट सेशन की अगर हम बात करें तो इस स्टॉक में दोस्तों जो रिटर्न निकल के आए हैं वो बारह प्रतिशत से अधिक के निकल के आए हैं और पर शेयर पर प्रॉफिट तीन रुपये तैंतालीस पैसे का निकल के आया है। अब लास्ट एक महीने पे अगर गौर किया जाए तो एवरेज रिटर्न रहा है दोस्तों इस स्टॉक के ऊपर, क्योंकि इस स्टॉक की जो प्राइस थी वो लगभग लगभग साढ़े तीस रुपये से अधिक थी। वापस इस स्टॉक में गिरावट नजर, सॉरी तेज़ी नजर आई, उसके बाद गिरावट देखने को मिली और यहाँ पे देखने को मिला कि सत्ताईस रुपये पैंतीस पैसे तक गिरावट हुई, उसके बाद वापस कुछ अंकों की तेज़ी नजर आई, फिर वापस उतार चढ़ाव, वो चीज़ एवरेज हुई है इस स्टॉक में लास्ट एक महीने के अंदर। उस बीच लास्ट छः महीने की अगर खासकर बात करें तो छः महीने के अंदर दोस्तों इस स्टॉक में निवेशकों को दोस्तों एक बर्बादी का जो काम है वो इस स्टॉक ने फिर से किया है, क्योंकि गिरावट इस स्टॉक पर रही है लगभग उनचालीस रुपए से इस स्टॉक में गिरावट बढ़कर जो देखने को मिली वो कहीं ना कहीं चौंका देने वाली रही, जो साढ़े सत्ताईस रुपये तक नजर आई। उसके बाद एवरेज रिटर्न रहा, उसके बाद वापस कंटिन्यूसली गिरावट नजर आई। लास्ट वन ईयर में अगर डेटा अगर चेक किया जाए तो कंपनी ने काफ़ी शानदार निवेशकों को रिटर्न दिया, पर एक बार रिटर्न देने के बाद दोस्तों इस स्टॉक ने यहाँ पे जो हाईएस्ट रिटर्न पे आउट करने की कोशिश की थी साढ़े बयालीस रुपये तक पिछले वन ईयर की टॉप प्राइस ऐड हुई थी। उसके बाद कंटिन्यूसली इस स्टॉक पे लोअर सर्किट पे लोअर सर्किट नजर आया है, यानी कि एवरेज जो है प्राइस में गिरावट नजर आई। क्योंकि कंपनी का फंडामेंटली और टेक्निकली डेटा अगर चेक करें, सबसे पहले चार्ट पैटर्न को अगर हम रीड करें तो अभी कंपनी का जो आरएसआई इंडिकेटर है वो साढ़े चौंसठ अंकों के ऊपर कारोबार कर रहा है, जो काफ़ी पॉजिटिव देखने को मिल रहा है। अब इसमें पॉजिटिव देखने का रीज़न भी कुछ अलग-अलग रहने वाला है। यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि ओवरसोल्ड जोन को यहाँ पे इस स्टॉक ने क्रॉस कर दिया था, यानी कि लिमिट से अधिक इस स्टॉक पे सेलिंग हो चुकी थी। और आज की भी देखा जाए पिछले तीन सेशन का डेटा अगर हम चेक करते हैं तो इसमें ये चीज़ें क्लियर नजर आएंगी कि फिलहाल कहीं ना कहीं इस स्टॉक ने फिर से पिछले दो सेशन के अंदर स्ट्रॉन्ग वॉल्यूम उठाई है, शेयर होल्डर्स ने काफ़ी बढ़िया डिलीवरी इस स्टॉक पे नजर आई है। अब लास्ट पंद्रह मिनट का चार्ट फ्रेम अगर देखते हैं तो क्या नजर आता है दोस्तों, वो चीज़ हमें देखना काफ़ी कंपलसरी रहने वाला है। लगभग पिछले दो घंटे की लास्ट जो दो घंटे रही थी मार्केट में उसमें काफ़ी अच्छी बाइंग ऑर्डर रही है, पर यहाँ पे लास्ट टाइम अगर देखते हैं तो दोस्तों कहीं ना कहीं ये चीज़ें भी सेलिंग पे देखने को नजर आई है। तो ये डेटाबेस कहीं ना कहीं काफ़ी वीक नज़र आ रहा है, गिरावट का जो संकेत है वो ज़्यादा नज़र आ रहा है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट डेटा अगर यहाँ पे फिर से रीड कर लें तो ये डेटा क्लियर कर देगा कि कल मार्केट में फिर से गिरावट रहने वाली है। सबसे पहले यहाँ पे प्री ओपन मार्केट का डेटा अगर हम रीड करते हैं तो उसमें बाई सेल की क्वांटिटी कितनी क्या रहने वाली है।
बारह लाख चौंसठ हज़ार एक सौ अड़तालीस जो शेयर है यहाँ पे फिर से सेलिंग पे लग चुके हैं। कल के सेशन के लिए प्री ओपन मार्केट का जो डेटा है वो पहले क्लियर आ चुका है कि कल मार्केट पे फिर से सेलिंग लगने जा रही है। अब बायर्स की अगर बात की जाए तो चार लाख तैंतीस हज़ार चार सौ पचास जो शेयर है वो बाइंग पर लगे हैं, यानी कि तीन गुना शेयर जो है सेलिंग पे रहने वाले हैं बाइंग के मुकाबले। भारतीय बाजारों पर दोस्तों निफ्टी फिफ्टी की एक्सपायरी के चलते आज बड़ी क्रेश नजर आई है, साढ़े पाँच सौ अंकों की गिरावट के साथ निफ्टी फिफ्टी क्लोज हुई है। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं फिर से एक बड़ी क्रेश की तरफ मार्केट जाता हुआ नजर आया। साथ ही साथ मेन चीज़ क्या देखने को मिल रहा है कि कंपनी के रिजल्ट, अब कंपनी का रिजल्ट अभी आना बाकी है, कंपनी ने इस चीज़ पर अभी अनाउंसमेंट की नहीं है, क्योंकि लास्ट क्वार्टर वन के रिजल्ट के अंदर कंपनी को सत्तर करोड़ का प्रॉफिट हुआ था, काफ़ी शानदार प्रॉफिट बुकिंग रही थी। अभी कंपनी की सेल्स अगर चेक की जाए तो कंपनी की ऑल ओवर जो सेल्स है तो वो धीरे धीरे ग्रोथ कर रही है। कंपनी में एक अच्छी सेल बढ़ती हुई नजर आई, कंपनी के खर्च घट रहे हैं, कम हो रहे हैं और कंपनी के प्रॉफिट बढ़ रहे हैं। तो इसका विदन प्रूफ डेटा यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि मार्च दो हज़ार चौबीस के अनुसार जो डेटा नजर आया था वो इकतीस सौ इकहत्तर करोड़ का निकल के आया था। उसके बाद क्वार्टर वन में जो डेटा अपडेट हुआ तो उसमें इकतीस सौ इक्यासी करोड़ की जो सेल्स थी वो निकल गई, डेटा निकल के आया। उसके अंदर प्रॉफिट में यहाँ पे सेल्स जो सॉरी एक्सपेंस में अगर हम डेटा कंपेयर करें तो वो चीज़ें क्लियर हो जाएगी, उनतीस सौ बीस करोड़, उनतीस सौ बारह करोड़, यानी कि ऑपरेटिंग प्रॉफिट यहाँ पे फिर से बढ़ा। उसके बाद अदर इनकम कंपनी को काफ़ी अच्छी रिसीव्ड हुई है इस टाइम, और उसके बाद कंपनी का जो प्रॉफिट देखने को मिला दो सौ छप्पन करोड़ का टैक्स पे आउट के बाद जो कंपनी का जो टैक्स बचता है पच्चीस परसेंट के हिसाब से उसका टैक्स पे आउट करे तो कंपनी को ऑलमोस्ट दो सौ करोड़ का जो प्रॉफिट है वो यहाँ पे रहता हुआ नजर आया है। तो ये चीज़ें इंप्रूव हुई है। कंपनी का अगर ऑल ओवर इक्विटी पर रिटर्न अगर चेक किया जाए तो कंपनी का ऑल ओवर काफ़ी रिकवर लेवल जो डेटा है वो नजर आया। स्टॉक्स प्राइस सी की अगर बात की जाए तो पिछले एक साल के अंदर रिटर्न काफ़ी शानदार निकल के आए। उसके बाद कंपनी के तीन साल के रिटर्न भी काफ़ी अच्छे रहेंगे, तो पिछले पाँच सालों के रिटर्न भी काफ़ी अच्छे नजर आए। उसके बाद आता है कि कंपनी की प्रॉफिट ग्रोथ, कंपनी की प्रॉफिट ग्रोथ ऑलरेडी पॉजिटिव है, सेल्स की ग्रोथ में भी पॉजिटिविटी कंटिन्यूसली बनी हुई है। एनुअल जो प्रॉफिट है वो काफ़ी शानदार कंपनी के इंक्रीज हो रहे हैं। कंपनी के ऊपर कर्ज की बात की जाए तो लगभग तिरासी करोड़ का कर्ज है, तो कहीं ना कहीं कंपनी आने वाले क्वार्टर टू के अंदर डिविडेंड फिर से पे आउट कर सकती है। काफ़ी शानदार प्रॉफिट जो रिटर्न है वो कंपनी पे आउट कर रही है, यानी कि एनुअल प्रॉफिट एक सौ छप्पन करोड़ के निकल के आ रहे हैं। और अभी कंपनी की इंडस्ट्रीज भी के मुकाबले स्टॉक्स भी काफ़ी थोड़ी जो अच्छी नज़र आ रही है, तो डेटाबेस भी पॉजिटिव देखने को मिल रहा है। अभी कंपनी के अंदर प्रमोटर्स की होल्डिंग अभी साढ़े सत्ताईस प्रतिशत के आसपास नजर आ रही है। कुछ कंपनी के अंदर नेगेटिविटी निकल के आती है तो स्टॉक अपने बुक वैल्यू से दो पॉइंट पचपन गुना नीचे कारोबार कर रहा है। एक जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है वो थोड़ी कम बताई जा रही है एक्सपर्ट के मुताबिक, जो साढ़े सत्ताईस प्रतिशत रहने वाली है। और कंपनी ने पिछले तीन साल के अंदर लगभग पौने चार प्रतिशत की इक्विटी पर रिटर्न कम पे आउट किए हैं। और लास्ट के तीन सालों के अंदर अगर खासकर चर्चा करें तो कंपनी के अंदर प्रमोटर्स की होल्डिंग में गिरावट नजर आई तीन पॉइंट छियासठ प्रतिशत की। कंपनी ऑलमोस्ट कर्ज मुक्त रही है और कंपनी का जो हर रिजल्ट से अच्छी खासी उम्मीद रहती है। और कंपनी के पिछले दस सालों के अंदर जो मीडियन जो सेल ग्रोथ रही है वो कहीं ना कहीं स्ट्रॉन्ग निकल के आई है, जो अड़तीस प्रतिशत की रहने वाली है। एक अच्छे स्टॉक की पहचान के लिए जो रिक्वायरमेंट होती है ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट नाइन्टी परसेंट इस कंपनी के अंदर वो डेटा अवेलेबल जो है वर्तमान समय के अंदर मौजूद नजर आ रहा है। फिलहाल उम्मीद करूंगा जानकारी आप लोगों को पसंद आई होगी। पसंद आई वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर देना और जानकारी को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से कर देना। और आपकी नज़र में कोई पेनी स्टॉक हो तो उसकी जानकारी कमेंट में पिन कर देना, एनालिसिस करके आपको जल्दी बता दिया जाएगा। मिलते हैं नेक्स्ट अमेजिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए इजाजत दीजिए। जय Shri Krishna. Thanks for watching this my video. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।